दोस्तों, क्या वजह है कि खूबसूरत कपल रितेश देशमुख और जेनेलिया डिसूजा का रिश्ता हिंदी सिनेमा के अन्य सेलिब्रिटीज से बिल्कुल अलग है? जानना चाहते हैं तो आज हम बता रहे हैं रितेश देशमुख की बायोग्राफी में यह सब कुछ। बने रहिए हमारे साथ। आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं बॉलीवुड के मशहूर अदाकार रितेश देशमुख की बायोग्राफी के बारे में। दोस्तों, वैसे तो बॉलीवुड में लिंक अप और ब्रेकअप की खबरें आम बात है। कब किसका लिंक अप किससे हो जाए और कब बॉलीवुड की इन सेलिब्रिटीज का ब्रेकअप हो जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। बॉलीवुड में यह एक नॉर्मल सी बात है, परंतु आज जिस बॉलीवुड सेलिब्रिटीज के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, जिनकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं, उनकी लव लाइफ अन्य बॉलीवुड हस्तियों से बिल्कुल अलग है। जी हाँ, बात कर रहे हैं रितेश देशमुख और जेनेलिया डिसूजा की खूबसूरत जोड़ी के बारे में, जिसने ना कभी अपने प्यार के लिए कोई कैंडल लाइट डिनर किया, ना कोई फूलों का गुलदस्ता दिया, ना ही महंगे गिफ्ट दिए, ना किसी प्रकार का कोई औपचारिक प्रपोजल रखा। रखा तो सिर्फ एक दूसरे पर विश्वास, एक दूसरे का ख्याल, देने के लिए था सिर्फ दिल। और यही वजह रही कि रितेश देशमुख एक राजनीतिक बैकग्राउंड से होते हुए भी दोनों के बीच के मजबूत प्रतिबद्धता से भरे बंधन ने उन्हें बॉलीवुड का पहला ऐसा युगल बना दिया जिनके साथ किसी भी सह कलाकार के विवाद या लिंकअप का कोई शक संदेह नहीं है। असुरक्षा के बिना दोस्ती पर आधारित रिश्ते ने इस खूबसूरत कपल को हिंदी सिनेमा के अन्य सेलिब्रिटीज से बिल्कुल अलग बना दिया, जो राजनीतिक और फिल्मी बैकग्राउंड से होते हुए भी एक खुशहाल जीवन जी रहे हैं। यही वजह है कि जेनेलिया डिसूजा के लिए रितेश देशमुख अन्य लोगों से बिल्कुल दुर्लभ हैं। रितेश देशमुख हिंदी और मराठी सिनेमा के जाने माने कलाकार व महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री विलास राव देशमुख तथा वैशाली देशमुख के बेटे हैं। रितेश देशमुख का जन्म 17 दिसंबर 1978 को हुआ था। इनके एक बड़े भाई तथा एक छोटे भाई हैं, दोनों ही राजनीति में हैं। रितेश ने मुंबई के कमला रहेज कॉलेज ऑफ मुंबई से आर्किटेक्चर की डिग्री भी ली है। एक साल तक आर्किटेक्चर फर्म में काम किया। उसके बाद उन्होंने एक architecture and interior designing firm की ऑनरशिप ली। रितेश ने हिंदी सिनेमा में अपना डेब्यू सन 2003 में फिल्म तुझे मेरी कसम से किया।
जिससे उनके साथ जेनेलिया डिसूजा लीड एक्ट्रेस के रूप में थी। इसके बाद सन 2004 में कॉमेडी फ़िल्म मस्ती में उनके शानदार अभिनय के लिए उन्हें काफ़ी सराहा गया। इस फ़िल्म के लिए उन्हें स्टार स्क्रीन अवार्ड तथा Zee cine award for best comedian से नवाजा गया। इसके अलावा रितेश ने 2004 में क्या कूल हैं हम में भी अभिनय किया। Bluff master, Malamal weekly, hey baby, Dhamaal, Aladdin, do not disturb, डरना ज़रूरी है, डबल धमाल, बैंक चोर आदि फ़िल्मों में अभिनय किया। सन 2014 में उनकी डबल रोल फ़िल्म हम शक्ल रिलीज़ हुई, परंतु ये फ़िल्म फ्लॉप रही। लेकिन इसी वर्ष रिलीज़ हुई थ्रिलर फ़िल्म एक विलन बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट रही, जिसमें उनके नेगेटिव विलेन के रोल को दर्शकों द्वारा पसंद किया गया तथा हाउसफुल के चारों रीमेक व ग्रैंड मस्ती, टोटल धमाल तथा मरजावा भी बॉक्स ऑफ़िस पर शानदार प्रदर्शन कर हिट हुई। तीन फरवरी 2012 को रितेश ने अपनी को स्टार जेनेलिया डिसूजा से शादी कर ली। जेनेलिया और रितेश ने तुझे मेरी कसम, मस्ती और तेरे नाल लव हो गया फ़िल्म में एक साथ काम किया है। इनके दो बेटे हैं, रियान रहयल। सन 2013 में उन्होंने मुंबई में अपना production house Mumbai film company एक मराठी फ़िल्म बालक पालक के प्रोडक्शन के साथ लॉन्च किया तथा यह फ़िल्म अवार्ड विनिंग फ़िल्म साबित हुई। मराठी फ़िल्म में एक्टर के तौर पर रितेश ने सन 2014 में आई फ़िल्म इसे डेब्यू किया।
लय भारी। हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।